Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. तो आज का ये वीडियो उन सभी लड़कियों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड हेल्पफुल रहने वाला है जो कि इंडियन रेलवे में जॉब करना चाहती हैं। जॉब करना चाहती हैं मीन्स सिर्फ जॉब करने से मतलब नहीं है, ऐसी जॉब करना चाहती हैं जिसमें आपको कोई भी नाइट शिफ्ट ना देनी हो। मीन्स आपका सिर्फ डे टाइम में आपको अपनी ड्यूटी देनी है, नाइट में आपकी ड्यूटी ना लगे। नो वर्कलोड, कोई ज़्यादा वर्क का प्रेशर भी आप नहीं चाहती हैं। साथ में कोई भी फिजिकल एग्जामिनेशन भी आप इंटरेस्टेड नहीं है कि फिजिकल एग्जामिनेशन आप दें, तो no physical examination and no field work. आप चाहती हैं ऑफिस में बैठकर टेबल एंड चेयर पर बैठकर कंप्यूटर पर अपना वर्क करना, कोई फील्ड इधर उधर घूमना आपको ज़्यादा पसंद नहीं है। देन आपके लिए यहाँ पर मैं दो ऐसी पोस्ट के बारे में जानकारी देने वाली हूँ जो कि गर्ल्स के लिए best post रहेंगी। दोनों में से जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो उसको आप चूज कर सकती हैं और इंडियन रेलवे में आप जब भी वैकेंसीज आती हैं आप अप्लाई कर सकती हैं। एंड एक और यहाँ पर प्लस पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो पोस्ट है ना, ये ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट दोनों के लिए रहने वाली है, क्योंकि अगर आप ट्वेल्थ बेस पर अप्लाई करना चाहते हैं तब भी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं, आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है लेकिन आप अप्लाई करना चाहती हैं इन पोस्ट के लिए, क्योंकि ये पोस्ट जो रहेंगी ये 12th level की पोस्ट है, लेकिन अगर आप ग्रेजुएट भी हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकती हैं। तो आपके लिए बहुत ही अच्छी ये मैं दो पोस्ट यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ और इन दोनों पोस्ट के बारे में डिटेल में आपको जानकारी दूंगी। अगर आप रेलवे में अभी इस साल जो वैकेंसीज आई हैं उनमें आप अप्लाई कर रहे हैं तो प्रेफरेंस आपको फिल करना होता है, तो इन दो पोस्ट को आप प्रेफरेंस फर्स्ट सेकेंड दे सकते हैं, क्योंकि इनकी जो आ, मैंने आपको चारों पॉइंट क्लियरली मेंशन कर दिए हैं, ठीक है। एंड इन फ्यूचर जब भी वैकेंसीज आएंगी तो आप इन पोस्ट पर एक बार नज़र जरूर डालीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इन दोनों पोस्ट के बारे में। दोनों पोस्ट के बारे में हम एक एक करके जानेंगे, ठीक है। पहले हम एक पोस्ट देखेंगे, उसके बारे में डिटेल देखेंगे एंड देन हम सेकंड पोस्ट देखेंगे। सो, चलिए देखते हैं पहली पोस्ट जिसके लिए आप अगर एलिजिबल हो तो अप्लाई कर सकती हैं। best post रहेगी आपको इंडियन रेलवे में। सो, यहाँ पर आप देख रहे हैं पहली जो पोस्ट है ये है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट। best post है। सारे जो भी हमने पॉइंट्स देखे हैं वो सारे मैं यहाँ पर आपको क्लियर करूंगी। इसमें आपका क्लरिकल वर्क रहता है, जैसे कि आपका सैलरी या डाटा एंट्री करना जो क्लर्क का जॉब रहता है, एंड टाइपिंग का जॉब, क्योंकि टाइपिस्ट की पोस्ट है तो आपको इसमें लेटर वगैरह टाइप करना, ये आपकी और टेबल पर भी डिपेंड करता है क्योंकि अलग अलग ब्रांचेज होती हैं, सभी में एक क्लरिकल पोस्ट रहती है, तो आपको किस क्लर्क किस ब्रांच में आपकी दी जा रही है, किस टेबल पर आपको पोस्टेड किया जा रहा है, उस हिसाब से आपका यहाँ पर क्लरिकल वर्क रहेगा। जैसा आपने देखा होगा, जैसे डिफेंस सेक्टर होता है या अदर सेक्टर हैं तो अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स या ब्रांचेज होती हैं तो सभी में क्लर्क क्लरिकल वर्क के लिए एक एक पोस्ट रहती है। तो इसी तरह से आपका डिपेंड करेगा टेबल पर, लेकिन ज़्यादा वर्कलोड नहीं रहेगा आपका। डाटा एंट्री वगैरह, लेटर वगैरह पुटअप करना, ठीक है, जो भी रिकॉर्ड्स रहेगा उसको एंटर करना, इस तरह के आपके वर्क रहेंगे। जिस तरह की टेबल होगी और आपने जो आपके सीनियर्स होंगे वो उनके अंडर में आपको वर्क करना होता है, तो जो वर्क आपको वो देंगे वो आपको करना होगा। आप उनको एक तरह से आप उनके असिस्टेंट होंगे, असिस्ट आप उनको करेंगे। तो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट एक ये पोस्ट रहेगी। अब इसके बारे में अभी हमने वर्क देख लिया, पोस्टिंग देखेंगे तो इसमें जो पोस्टिंग है आपकी headquarter, DRM offices, RRC, RRB offices, यहाँ पर आपकी पोस्टिंग रहेगी। ड्यूटी अगर हम देखें तो यहाँ पर ओनली डे टाइम आपका रहता है, डे टाइम रहेगी, नाइट में आपको कोई ड्यूटी नहीं देनी है। नो शिफ्ट, जो मॉर्निंग टू इवनिंग जो सभी ऑफिसेज में रहता है ना, नाइन टू फाइव या टेन टू सिक्स, इस तरह से आपकी ड्यूटी रहेगी। इस बीच में आपका जो लंच ब्रेक होता है वो रहेगा। सो एक ऑफिस ड्यूटी या ऑफिस वर्क आपका इसमें रहेगा। जैसे नॉर्मली जो ऑफिसेज में फील्ड वर्क जो रहता है ना, उसमें आपका टाइमिंग का इशू रहता है, कभी भी कहीं भी जाना, तो इसमें फील्ड वर्क है नहीं, तो इसका आपका नाइट ड्यूटी नहीं है, फील्ड वर्क नहीं है। जो ऑफिस का टाइम रहता है उसी ऑफिस और संडे आपको ऑफ रहेगा, तो आप अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। अब इसमें आपका जब सिलेक्शन प्रोसीजर होता है तो आपके सिलेक्शन होने के बाद आपको ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है। अब सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है वो हम आगे देखेंगे, दोनों पोस्ट के लिए एक साथ मैं देखूंगी। पहले हम इनके जो मेन पॉइंट्स हैं उनको क्लियर करते हैं। तो ट्रेनिंग अगर हम बात करें, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की जो ट्रेनिंग है वो 21 दिन की होती है और ट्रेनिंग के दौरान आपको स्टाइपेंड दिया जाता है जो कि तीस हजार रुपये रहता है, ऑलमोस्ट लगभग तीस हजार आपको यहाँ पर दिया जाएगा। इसके बाद अगर हम देखें सैलरी, तो इन हैंड सैलरी डिपेंड करेगा आप किस सिटी में हैं, एक्स, वाई या जेड, तीन कैटेगरी में डिवाइड रहती हैं सिटीज। एक्स में रहेंगे तो सैलरी थोड़ा ज़्यादा रहती है, लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी बनेगी। अगर आप वाई में हैं तो बत्तीस हज़ार के आसपास, एक्यूरेट नहीं है, लगभग एक एवरेज लेके चल रहे हैं। और अगर आप जेड में हैं तो तीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। सो, ये तो है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की। अब इसकी जो एलिजिबिलिटी, सिलेक्शन प्रोसीजर वो हम दोनों पोस्ट के लिए देखेंगे। तो सेकंड पोस्ट और देख लेते हैं, उसकी भी वर्क प्रोफाइल, सैलरी, ट्रेनिंग सब कुछ देख लेते हैं। उसके बाद हम जो एलिजिबिलिटी एंड सिलेक्शन प्रोसीजर है वो देखेंगे।
सेकंड पोस्ट है यहाँ पर अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट। ये पोस्ट भी आपके लिए बेस्ट रहेगी। इसमें भी आपका क्लर्क कम टाइपिस्ट है, सेम वर्क उसी तरह का रहेगा, लेकिन ये अकाउंट में है। ब्रांच आपकी क्या है, अकाउंट मीन्स जो पैसे का जो फाइनेंशियल रहेगा उस ब्रांच में आपकी यहाँ पर रहेगी। So account clerk cum typist रहेगी। अब इसमें डिपेंड करता है कि कौन सी टेबल आपको दी जाती है, क्योंकि सैलरी भी बनती है और जो पेंशन भी मिल रही है तो वो टेबल भी आपकी हो सकती है, या पीएफ जो रहता है वो आपकी हो सकती है। मेडिकल बिल, क्योंकि रेलवे के अपने खुद के हॉस्पिटल होते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हॉस्पिटल में चेकअप नहीं कराते हैं या जो फैसिलिटी नहीं होती उसकी वजह से उनको बाहर जाना पड़ता है, तो वो क्लेम करते हैं, बिल पास कर, करते हैं, अपना पूरा क्लेम लेते हैं, पैसा जो भी रहता है, तो वो जो बिल रहते हैं वो आपको पास करने पड़ सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आपका ट्रैफिक अकाउंट ऑफिस में अगर रहते हैं तो अर्निंग का हिसाब रखना होता है। इंडियन रेलवे में कहाँ कहाँ से अर्निंग हो रही है, टिकट से या अदर जो भी आपने देखा होगा गुड्स वगैरह से, फूड से, तो कहाँ कहाँ से कितनी अर्निंग हो रही है ये हिसाब किताब आपको रखना पड़ सकता है। मीन्स अकाउंटेंसी से रिलेटेड जो क्लरिकल वर्क रहेगा वो आपका रहेगा। ऐसा नहीं है, इसके ऊपर आपके भी सीनियर्स होंगे जो आपको बताएंगे, जो भी वर्क देंगे, जिस तरह से आप उनके एक असिस्टेंट की तरह रहेंगे। ठीक है, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी जॉब है, क्योंकि इसमें भी आपको इधर उधर नहीं घूमना और इसमें रिस्पेक्ट रहेगी, क्योंकि आपने देखा होगा अकाउंटेंट जो रहते हैं या अकाउंट जो डिपार्टमेंट या सैलरी वगैरह का है, पेंशन का, मीन्स पैसे का लेन देन जिस विभाग या जिस टेबल पर होता है उसकी रिस्पेक्ट होती है, क्योंकि अच्छे से बात करते हैं जिससे काम जल्दी बनता है, जल्दी पैसे मिलते हैं, जो भी है बिल पास है या जो भी पास करवाना हो तो तुरंत करते हैं, तो इसमें आपकी रिस्पेक्ट भी रहती है। एंड ये वर्क बहुत अच्छा है, ये टेबल आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। चलिए सॉरी, ये पोस्ट आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। अब इसकी भी पोस्टिंग एंड ड्यूटी अगर हम देखें तो इसमें भी आपका headquarter, DRM office, production shop, workshop, yard में हो सकती है। नो शिफ्ट ड्यूटी, कोई भी नाइट शिफ्ट आपकी नहीं होगी, ओनली डे ड्यूटी है। और ये भी आपका एक तरह से ऑफिस वर्क ही रहेगा, मॉर्निंग टू इवनिंग जो टाइमिंग रहती है, लंच ब्रेक रहेगा, संडे ऑफ रहेगा। ये सारे आपके जैसे अभी हमने फर्स्ट पोस्ट देखी थी, दोनों का सेम आपका रहेगा। ठीक है, तो कोई फील्ड वर्क नहीं है, आपको अपनी टेबल मिलेगी जिस पर बैठ के आपको अपना काम करना होगा। लेकिन इसमें आपका थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है इस टेबल पर, क्योंकि पैसे का हिसाब किताब है ना, तो इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ा ज़्यादा रहती है compare to junior clerk cum typist के। अगर हम सैलरी की बात करें तो इसमें आपकी जो सैलरी है वो एक्स सिटी में लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास बनेगी, बाय में बत्तीस हज़ार और जेड में तीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी बनेगी। अगेन कहूँगी एक्यूरेट नहीं है, एक एवरेज लेकर के हम यहाँ पर चल रहे हैं। वहीं अगर हम ट्रेनिंग देखें तो ट्रेनिंग आपकी 45 डेज की रहेगी, 30 टू 45 डेज की रह सकती है और इसमें भी स्टाइपेंड आपको तीस हज़ार दिया जाएगा। ओके, ट्रेनिंग के बाद आपका एक एग्ज़ाम होता है दोनों ही पोस्ट के लिए, वो एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आप स्थायी भर्ती आपकी हो जाती है।
क्वालिफिकेशन हमने देख ली कि 12th पास है, 12th आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया हो आप अप्लाई कर सकती हैं। एज 18 से 30 साल होती है, 18 से 30 साल आपकी एज रहनी चाहिए अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट हैं। 2024 में जो वैकेंसी है उसके लिए एज रहेगी 18 से 33 साल, लेकिन 2024 के बाद जब भी वैकेंसीज आएंगी तो आपकी एज 18 से 30 साल होनी चाहिए अनरिजर्व कैंडिडेट को। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग रिलैक्सेशन मिलता है, जो कि मैं रेलवे पर काफ़ी वीडियोस अपलोड किए हैं, सभी में आपको एक्सप्लेन किया है। ओके, अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो दोनों ही पोस्ट 12th level की हैं, दोनों का सेम सिलेक्शन प्रोसीजर रहता है। चलिए देख लेते हैं। अब देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर में accounts clerk cum typist and junior clerk cum typist, ये दोनों पोस्ट हैं। दोनों के लिए सबसे पहले आपको सीबीटी 1 देना होगा, उसके बाद आपको सीबीटी 2 देना होगा। सीबीटी 1 क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। फाइनल जो मेरिट है आपकी सीबीटी 2 के मार्क्स के बेस पर तैयार की जाती है। सीबीटी 2 क्लियर करने के बाद आपको देना होगा टाइपिंग स्किल टेस्ट इन दोनों ही पोस्ट के लिए, क्योंकि ये टाइपिस्ट की पोस्ट है तो आपको यहाँ पर टाइपिंग स्किल टेस्ट देना होगा। हिंदी या फिर इंग्लिश जो भी आपका, जिसमें भी आपने टाइपिंग सीखी है उसमें आप दे सकते हैं किसी एक लैंग्वेज में, ठीक है। टाइपिंग स्किल टेस्ट क्लियर करने के बाद आपको यहाँ पर medical examination and document verification होता है। ये आपके सिलेक्शन स्टेजेस रहते हैं। वहीं अगर हम बात करें सीबीटी 1 की, तो सीबीटी 1 जो आपका एग्जामिनेशन रहता है उसमें आपकी 90 मिनट की टाइमिंग होती है, जिसमें जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स से 30, जनरल इंटेलिजेंस से 30 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहते हैं। 1/3 मार्क माइनस किया जाता है रॉन्ग आंसर देने पर। जब आप फर्स्ट स्टेज को क्लियर कर लेते हैं तो सेकंड सीबीटी आपको देना होता है। सेकंड सीबीटी में भी आपका 90 मिनट की टाइमिंग होती है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज हो जाते हैं, सब्जेक्ट वही रहते हैं। टोटल 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के रहते हैं और इसमें भी आपके 1/3 मार्क माइनस किया जाता है। दोनों ही रिटन एग्जामिनेशन कंप्यूटर बेस्ड हैं और दोनों ही एमसीक्यूज टाइप रहते हैं। ओके, सो ये इस पोस्ट के लिए दोनों ही पोस्ट जो मैंने आपको बताई हैं आपके लिए best post रहेंगी। 12th level की ये पोस्ट है। सो, अभी 2024 में भी नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, आप अप्लाई करना चाहें तो कर दीजिए, या इन फ्यूचर जब भी वैकेंसीज आए तो आप इन दोनों पोस्ट के बारे में एक बार जरूर सोचिएगा, क्योंकि इन दोनों पोस्ट के लिए यहाँ पर टाइपिंग जरूर मांगी जा रही है, लेकिन जो मैंने आपको पूरा बताया कि ज़्यादा वर्कलोड नहीं है, अ, कोई भी आपको नाइट ड्यूटी वगैरह या फील्ड वर्क नहीं है, तो ये यहाँ पर इसके प्लस पॉइंट है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.